आज तुम सक्स के लिए परेसान है जो किसी और के साथ खोसी-खोसी रह रहा है पिजडे में बंद पक्षी कभी हमारा नहीं होता हमारा वो तब ही है जब पिजड़ा खुला हो फिर भी वो हमारा साथ ना छोड़े इसलिए उसे भूल जाने में ही तेरी भलाई है और वो ऐसे भी तेरे अंदर कमी क्या है कभी सोचा है कि तुम जिस सक्स के लिए तना परेसान है रो रहा है क्या सच में वो तेरा है या तेरा था वो तेरा था ही नहीं कभी कुद को सोचना, खुद को देखना कि क्या तेरे अंदर कोई कमी है, नहीं होगी हर इनसान की तरह तो भी है बहुत कुछ कर सकता है पर तो इस चीज को पगड़के बैठ गया है जो तेरा है ही नहीं जो तेरा होना ही नहीं चाहता था वो किसी और का है तेरे साथ बस उसे वक्त काटना था टाइम वो वक्त निकल गया, इंसान निकल गया अब दो रास्ते हैं, या कि तु रोता हुआ बैठा रहे और अपने जिंदगी वरवात कर ले इसमें उसका गंटा कुछ नहीं पुगडने वाला और दूसरा, कि तु अपने वारे में सोचे अपने लिए जिये, अपने लिए कुछ अच्छा करे और उससे कहीं अच्छा डेजर्व करता है लेकिन बस तो उस चीज़ से बाहरा एक बार सब कुछ अच्छा हो जाएगा बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो हमें छोड़की चले जाते हैं हम उनके पीछे पीछे जाते नहीं हैं जाए वो हमारे माबाप हो, भाई, बेहन हो, दोस्त हो उस तरह तु समझ सकता है क्यों तेरे लिए जा चुका है अब नहीं आने हैं इंसान खतम, बात खतम